Good morning all of you. कक्षा सातवीं, विषय हिंदी, पाठ पांचवा, बंदर का धंधा। देखो बच्चों, इस पाठ में हमने पिछली बार कविता में कविता का बोल के दिखाई थी। इस भाग में हम कविता का विवरण देखेंगे। हाथ लगा बंदर के एक दिन टूटा फूटा आला, जट बंदर ने पेड़ के नीचे कुर्सी मेज ला डाला। भालू आकर बोला मुझको खांसी और जुकाम, बंदर बोला तुलसी पत्ते पीपल की जड़ थाम। देखो बच्चों, जंगल में रहने वाले एक बंदर को एक दिन कहीं से डॉक्टर का टूटा फूला स्टेथोस्कोप मिल गया। मतलब जो डॉक्टर लोग तपासते हैं, हमें चेक करते हैं, उस वैसा ही स्टेथोस्कोप बंदर को मिला। वह किसी से एक कुर्सी, कहीं से एक कुर्सी और एक मेज ले आया। मेज मतलब टेबल और कुर्सी ले आया। एक पेड़ के नीचे नीचे रखकर उसने अपना दवाखाना खोल दिया। सबसे पहले एक भालू आया और बोला, मुझे खांसी और जुकाम है। बंदर ने उसे तुलसी के पत्ते और पीपल की जड़ देते हुए कहा कि इनको पानी में उबालकर सुबह शाम पीना, जब खांसी जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाए तभी मुझे तुम फीस दे जाना। भालू के बाद कौन आता है? एक बिल्ली। बिल्ली बोली मुझको आया एक सौ चार बुखार, मैं शिकार पर कैसे जाऊं, जल्दी इसे उतार। एक बिल्ली आई और कहने लगे कि मुझे एक सौ चार बुखार है, मेरा बुखार जल्दी ठीक करो, इससे मैं शिकार पर जा सकूं। बंदर ने कहा, तुम दिन में तीन बार गिलोय का रस पीना, तुम रात तक स्वस्थ हो जाओगी। चाहो तो कल से ही डांस कर सकती हो। गिलोय मतलब एक प्रकार की जड़ी बूटी है। उसके बाद कौन आया? बंदर। बंदर बोला रस गिलोय का तुम तीन बार पीना, कल से ही तुम डांस करोगी ईना मीना टीना। मतलब कल से ही तुम क्या करोगी? डांस करोगी, जल्दी से तुम ठीक हो जाओगी। तभी को एक लोमड़ी आई। तभी एक लोमड़ी आई और बोली, चिकना सुंदर मुझे बनाओ, मैं भी दिखूं सबसे सुंदर, ऐसी बूटी लाओ। बंदर बोला, घी कुमार तुम दोनों समय लगाओ, चमकेगा कुंदन सा चेहरा, फीसत मुझे दे जाओ। एक लोमड़ी आई और कहने लगी कि मुझे ऐसी दवा दो जिससे मेरी त्वचा चिकनी और सुंदर हो जाए और मैं सबसे सुंदर दिखूं। बंदर ने कहा, तुम सुबह शाम दोनों समय अपने चेहरे पर घी कुंवार मतलब एक प्रकार की बूटी लगाओ, तुम्हारा चेहरा कुंदन जैसा चमकने लगेगा, तभी तुम मुझे फ़ीस दे जाओ। इस प्रकार जंगल में बंदर की डॉक्टरी अच्छी तरह चलने लगी। वह नित्य जंगल से अच्छी अच्छी जड़ी बूटियाँ लेकर आता और खूब मौज मनाता। यहाँ पे हमने इस कविता का विवरण देखा। इसका होमवर्क आप अपनी बुक में करना। धन्यवाद।